इस लड़की को सो सोने की असरफी नाम में दी जाती है दे दिना ये देख बागा आओ जी आपन लो पहले और इस लड़की को ये खेला बहुत है जी हाँ इसको 200 दे दियो इसरफी और कुछ है और कुछ नहीं और क्य लेगी बेटा के कह रही है गुपारे लेगी जी तो अज़ा गुपारे से खेलेगी इसको एक पैकेट गुपारे का दे दे जो हाँ इस लड़की को बुलाओ सबसे पहले महराज को असलाम वालिकुम असलाम जी महराज फरमाईए परमाणा ये है कि हम आपके इन्रित्ते पे बड़े खुश हुए अपने नकाब लगा रखा है अगर ये नकाब हटा देते हो तो हम आपको एक हजार सोने की असर फिरे गए महराज आप एक हजार चाहे एक लाग दीजिये लिकिन ये नकाब नहीं हटेगा जा अब कैसी गोषना कर दू नकाब के हटा के मानगी पचास हजार सुनने की एसर्फी मिलेगी माराज पचास हजार ये बहुत कम है फिर केचिए माराज अगर आप मुझे कुछ देना ही चाहते हैं तो मैं आपसे एक वचन चाहती हूँ पहले मुझे बिसंबर हरी मिर्च के दादाजी ने सोर पे दिये थे बहुत-बहुत शुक्रिया आप मुझे एक वचन दीजिए आज मैं कि मी मांगूँगी जो आपने देद्य तो नकाब भड़ जाएगा ले वचन महराज शेर खान वचन मत दो क्यूँ वचन मैं राज पाट मांग लिया तो नाचने गाने का कम में नहीं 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 चिंतना अगर इंसान अपनी सोच से अधिक सोच भी नहीं सकता जल्दि राज जी होके इप मांग लिये कोई बड़ी आसा न जिराना तो सुनिए महराज मुझे क्या चाहिए उससे थारी सभा में चुहर में राजो ले क्या माल खजाना समझ समझी बात क्या गहां दुबारा सुनो राजी होके मांग लिये कोई बड़ी आसा न जिराना थारी सभा में चुहर में राजो ले का पार्खजाना थारी सभा में चुहर में राजो ले क्या माल खजाना नड़की मेरी सभा में चोर नहीं हो सकता महराज आपकी सभा में वो चोर बैटा है और मुझे बिल्कुल दिखाई दे रहा है दिखाई दे रहा है जी लेकिन दूसरी बात सुन हाँ ना देखी न सुनी मने ऐसी घटला रहियत तुम्हारीमै दिखे सारी राती हिर सारी राती जाग के काडू जी आरा मेरा ग्यारीमै नाम बता उकागाम बता क्या तुझे दिखाई दे रहे हो जी महराज एक काम कर जा निचे जा हाथ पकडनके उसे उठा फिर दंड दे देंगा भारी में दिखे सेर खान से सेर खान से नाम चोर का जो नहारी असत भारी में चोर लेलाही हाँ या तो बुक कर के भी मेल आये हूं प्रेमेंट भी मैं करूंगा और चोर भी मैं बता दिया ये तेरे को चोर बता रही है या जूट बोल रही है जी ए लड़की जी इसने तेरा क्या लूटा महराज इसने मेरे घर से एक सोनी की चैन पाच तोलेगी दो जूड़ी मेरी सोनी की कड़े एक जूड़ी चान्द की पाइल और मेरी चुटकी मेरी अंगुठी और एक महराज सुनो महराज इतना बड़ा एक मेरा पतिल ला था वो भी ले गया एक पितल का पतिल ला तो जोट बोल रही है या कोई और हो गो चोर इसका इसा कोण सा लुट्ट्या माल तेरा इसा कोण सा लुट्ट्या माल तेरा चहिए भेध बताना कि पंद्रा रोज दोरे डाटा यो मरा नहीं हर जोगना, बंद्रा रोल में दाटनाओ, बंदरा रोल में दातनाओ, बंद्रा दिन आगि बात समझें, आगि समझें, यह बात समझें, यह बात उस्ताओ, ओ शेर खान, आजी जिल्ले इलाही के बच्चे पंदरा दिन की छुट्टी गया ददू और यहां नुका पंदरा रोज मेरे धोरे रहा इसके दोरे हाँ पाणी मरे बात में इसके दोरे के करूंगो मैं यह कहना गरिया रहे जूट बोल रहे है मैं तो चोरी करने आये ता माराज स्वामबत के पास मेता मैं तो पंदरे दिन हाई पटका कटार लाया इसने जांग पे तिल्क पता लड़की जी होस में आजा यह सेना पती है माराज मैं होस में हो लेकिन मुझे लगता है यह होस में नहीं है सुन अब समझगे बात तेरे बूल लाग रही है किस बात की इसके इतनी लं आज दाटी चाय कुछ भी कटवा दे लेकिन मैं पैचाल लोंगी इसने यो है यो ही है मेरी बात सुन जी शेर खान कितना प्यारा बच्चा है देखिए खान कोटे इमान शेर खान कोटे इमान नतरनी मेरे बात जाचे कोना मैं छोटी जाती महराज आपको मेरी बात नहीं है मतलब समझ बेर नहीं आरे है मैं छोटी जाती, मैं छोटी जाती बड़ा ओता थारे मेरी बात बच्चे खोना जोटी जान बड़ा ओता थारे मेरी बात बच्चे खोना जेकर आप राद शेर खान ने करोध ते मेरे बच्चे कोना ठाटे के सब बड़े ही माती, इने की ओर किजे भोण्या यो फिर तेरास, रागली पूरी कर दू, दोकली रेगे ये फिर तेरास, रचे को ना, इस ठोकूंगा जुर्मना तेरे करम देग इनसापी करो ठारी, दुनिया करे सरहना लड़की तुने इंदुस्तान के सेनापती के परिल्जाम लगाया है अच्छा आईए सासर जी तीन सो पहले सो रुपे अब इस समात पर दे दे बहुत बोधनेवाद अगर तुझ उट्टी निकली तो सजाय मोत मिलेगी तुझे बिल्कुल महराज अपनी बात पर कायम है बिल्कुल कायम हो तो ठीक है बिचर जा जी शेर खान जिल्ले लाही तो हो लियार तेरे पेक्त दुरिस्ते मेरा साड़ा लागया है हिंदुस्तान का सेनपती है और तेरे पर चोरी कल जाम लगाया है जूटल जाम है साबित कर यो भरा हुया भरा हुआ दर बार से रखा देते सही बयान मने बिना खता बेबात या नटनी करी से परेशान मने जूट बोल के रहे जूट बोल के नहीं बचेगा लेनी पड़ जान मने आज से पहले आज से पहले इस नटनी की दखी को नशान मने आज से पहले इस नटनी की दखी को नशान मने डूक्तर नीलम यादव जी हमारे बीच में पोचे एक बार जोर दार ताली बजा के आप इनका स्वागत के जी आए स्वागत है बंजी आए प्रणाम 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 आई अधकी सबी बिलकुल तंत पे सलरी बात है यो विश्वाद की बात है उरना आजी बात दुबारा बता यो भरा हुए दरबार से रिखा देदे सही बयान मने बिना खता बेबाती अनटनी करी से भरेशान मने जूट बोल के नहीं बचेगा लेनी पड़ जान मने आज से पहले इस नटनी की देखी को नशान मने आज से पहले इस नटनी की देखी को नशान मने लड़की दरा नकाब अटा के शेर खान को प्राचेहरा दिखा बोल इसको जानता के नहीं जानता नहीं जानता नहीं जानता इसकी शकल देख ली पक्की बाद अल्ला ताला की कसम खा के तु नहीं जानता अल्ला ताला की कसम में इसको नहीं जानता नूरे बीवी फातिमा आपे जम जम नीर मक्का मदिना की कसम खा नूरे बीवी खातिमा अरे फातिमा आपे खम खम खीर जम महाराज मुझ पर दू का माव है जी थोड़ी सी चल दो ठीक अपने बच्चों की कसम खाके बता कि इसको नहीं जाड़ता देखो जी सलमान की कसम सारुम की कसम रवीना की कसम करीड़ा की कसम इरफान की कसम कितने हैं चालिस हैं जी चालिस बालक ले रहा है और पत्नी कितनी है ग्यारें जी बार्वी की तैयारी है साधी को कितने साल हुए चार साल हुए जी बस ए मेरे राम यो कॉन सैवरे जा बई चालिस बच्चे, ग्यारा पत्नी एक काम कर, लईो दे ये कुरान सरीफ को हाथ में लेके बोल शेर खान, ला इलिलिया के तुने इसकी शकल नहीं देखी, शान नहीं देखी कुरान सरीफ की कसम में इसकी शकल नहीं देखी, नहीं देखी यो ठाणी हाथ कुरान तने लें, इब कसम खुदा की खाणा है खुदा पाकी कसम मुझे ना जानू पता धिटाना खुदा पाकी कसम मझे ना जानू पता धिटाना लड़की, जी महराच अब ये सावित हो गया क्या? के दोसी तू है, ये सच्चा पका पठान है, मुसल्मान है, ये कुरान सरीप की कसम जूटी नहीं खाएगा, तू जूटी है, इसने तेरी शान नहीं देखी, और इस जुर्म में अक्बर तेरे को सजाए मोत देता है, तो ठीक है माराज, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती ह मेरी खताए माराज, तो ठीक है, आप मुझे जो भी सजादेंगे, मुझे मनजूर होगी माराज, सजाए मोत, अच्छा, अगर तेरी कोई आखरी इच्छा है, तो भोल, मुर्त्यु दंड से बचने को छोड़ गए, मरत्य से पहले माराज, मेरी आखरी इच्छा ये है, कि म मैं सेर्खान से सिर्फ पांच मिनट बात करना चाहते हूं सेर्खान से पांच मिनट बात करना चाहते हैं जी सरदारों करवादू इजाजत है है साची बात कउसु नटनी इस में कोण सी छोरी से तू जिसनी नटनी समझी रहाया चाप सिंग की बोरी से जिसने नटनी समझी रहाया चाप सिंग की बोरी से क्या कहा ओना जी महाराज चाप सिंग की पतनी स्वंबती हां महाराज आप हो जी अरे बेटी अरे जबा है लो है लो सेरखांसा भी दराओ जिल्ले लाइब मैं आवाज पढ़ का रहा हूं जी अभी उरे ना तरी कलमा पढ़ूंगा उरे ना बेटी आज अकबर को वो दिन आता है याद दिल्ली के मीना बजार में अकबर एक नो रोजी मेला बरवाया करता था केवल महिलाए जाती थी हिंदूओं की महिलाए और अकबर भेस बदल के जनाना भेस बना के हिंदूओं की बहान बेटियों पर गंदी नजर रखता था एक दिन सोम्बती आ जाती है चूड़ी पेराने के लिए अकबर ने जैसी हाथ पकड़र गलत मंसा से हाथ दबाया तो सोम्बती ने कटारी काड़ का घिट्टी बधर दी अकबर के रोंग रोंग का आपके था अकबर का आज वो दिन वोनट की सामने खड़ी है बेटी आज तेरे इस रोल को देखे अकबर किसी के सामने नहीं जुका तेरे आगा जुक के माफी मांगता हूँ हाथ जोड़ के अर बेटी जा एलान करता हूँ जब तक धरती चांद सितारे और असमान रहेगा ए हिंदूो तुम्हारा दुन्या में इसी तरह इसी तरह तुम्हारा सहगाम रहेगा जिल्ले इलाई तुने इसकी शान नहीं देखी तो वो तिल का निशान कहां से देख लिया जिल्ले इलाई जिल्ले इलाई दो मिनिट बात करवा दो जी सजनो दो मिनिट बात करने की कह रहा है करवा दू के लेकिन उससे पहले जाप सिंग को बाई जत बरी और शेर खान को सजाएं मों दू कर दो मिनिट बात करवा दो तू दरम बान से तू दरम बान से सोम वटी इभी तरे हाथ में डोरी से वो बेग राज इनसाफी करने यर वो मालिक सचा जो हरी से सजाए मोत को अकम दे दिया शेर खान काप जाता बुला तू मेरी आज के बाद धरम बहन और पैरों में पढ़ गया लोगों ये हैं हिंदुवानी हिंदुओं की और ते महारी बहन बेटी पैरों में पढ़के बहन बहन कहीं बर बोल गया तो सोमबती इन्नों कहते बैयकवर साब राजा साब इसने मेरे को बहन बोला इसने तो मेरा घर उजाड़ा लेकिन बहन बोल दिया राजा साब अगर आप मेरे से खुश हो तो जाओ इसके भी बाड़ बचे इसको माफ कर दो वो भी माफ कर दिया जोरदार ताड़ी हों चैसके और कोई नहीं राजस्तान मेवाड की आनवानसान महरणा परताप के छोटे भाई सक्ति सिंग राजपूत की बेटी थी ये सोमबती हा जोड कने विल्या कैला शंद बंद कर्या भाई अमित जोधरी बंद कर्या चत्वीरा का अजमारा अले हुआ मुकदमा दिके हुआ मुकदमा महरे सांग का दुनिया करे सराना हुआ मुकदमा महरे सांग का दुनिया करे सराना हुआ मुकदमा मारी शाग का तुल्या गरे शराना हुआ मुकदमा मारी शाग का तुल्या गरे शराना